हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीमा। स्वागत है आपका Reema's north and south kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं palakdal. मैंने इसे अरहर दाल यानी Toor Dal में बनाया है। आप इसे किसी भी दाल में बना सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होती है। आइए देखते हैं ये कैसे बनती है। palakdal बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम पालक लिया है, इसको हम कट करके ले लेंगे। और 2/3 कप मैंने Toor Dal यानी अरहर दाल लिया है। इसको हम अच्छी तरीके से वॉश करके ले लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसमें 3 ग्लास पानी डाला है, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और मैंने इसमें एक ऑनियन कट करके डाला है। 13 से 14 में हम इसमें Garlic डाला है, लहसुन, और 2 मैंने इसमें हरी मिर्च डाली है। और Black Pepper मैंने 4 से 5 डाला है। खड़ा नमक मैंने यूज़ किया है, आप इसमें पिसा नमक भी डाल सकते हैं। 2 मीडियम साइज़ का टमाटर डाला है मैंने इसमें। और कटा हुआ हम इसमें पालक डालेंगे जो मैंने स्टार्टिंग में लिया था। ये सभी चीज़ों को हम गैस पर चढ़ा देंगे और 4 से 5 इसमें हम विजिल लेंगे। हम देख सकते हैं हमारी दाल रेडी हो चुकी है। अब इसको हम जिससे दाल मैश किया जाता है ना, उसे मैश करेंगे। आप देख सकते हैं ऐसे नहीं मैश करना है हमें, इसमें पानी है, मैश नहीं होगा। पानी निकाल के हम मैश करेंगे। आप देख सकते हैं अभी ये अच्छा मैश हो रहा है। और जो पानी निकाला ना वो हम फिर से इसमें ऐड कर देंगे। हमारी दाल रेडी है। अब हम इसका तड़का रेडी करेंगे। तड़के के लिए मैंने 3 चम्मच तेल लिया है। इसमें हम आधा चम्मच राई डालेंगे और आधा चम्मच इसमें हम डालेंगे जीरा और इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे हम। और इसमें छोटा साइज़ का प्याज कटा हुआ लिया है मैंने और 2 इसमें मैंने सूखी लाल मिर्चें ली हैं। और हम, हमने इसमें करी पत्ता लिया है, आप कम ज़्यादा ले सकते हैं, थोड़ा लिया है मैंने। ये सभी चीज़ को फ्राई करने के बाद हम इससे तड़का लगा देंगे। तड़का लग चुका है, हमारी दाल बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होती है। आप घर पे इसे ज़रूर बनाइए। और मैंने थोड़ा सा इसमें 1 चम्मच इसमें मैंने घी डाला है, आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं, मैंने थोड़े दाल के हिसाब से इसमें डाल दिया है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप देख सकते हैं हमारी दाल बिल्कुल रेडी है खाने के लिए तैयार।